स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा seckin ozdemir के बारे में और जानेंगे उनके टॉप सिक्स turkish dramas के बारे में जिन्हें आपको जरूर देखना चाहिए। पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप ऐसे turkish dramas से रिलेटेड अपडेट जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी ऑन कर दीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके और इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। आप देख रहे हैं Yaan Info, तो let's start the video. Seckin Ozdemir Turkey के मोस्ट पॉपुलर एक्टर भी हैं और उन्होंने अपने करियर की शुरुआत में एज अ डीजे और टीवी एंकर भी काम किया है। seckin ozdemir ने अपने एक्टिंग की शुरुआत यबन गुलू turkish drama से की थी, जिसमें उन्होंने एक सपोर्टिंग कैरेक्टर प्ले किया था और 2011 में सेचकिन को अपना पहला turkish drama मिला जिन्होंने उसमें मेन लीड कैरेक्टर प्ले किया है और इस शो का नाम था अल याज मलिम, जो एक रोमांटिक turkish drama था। और seckin ozdemir ने अब तक 14 turkish dramas में काम किया है और थ्री फिल्म्स भी की है, जिसमें seckin ozdemir ने दो पॉपुलर turkish dramas में as a supporting character play किया है। वो शोज हैं किरालिक अश और दूसरा है kurulusosman। और Instagram पर seckin ozdemir को 2.3 मिलियन लोग फॉलो करते हैं। और अब आइए जानते हैं top six Turkish dramas of seckin ozdemir जिन्हें आपको जरूर देखना चाहिए।
Tehlikeli Kerim जो 2018 में टेलीकास्ट हुआ एक थ्रिलर मिस्ट्री मिनी सीरीज है और ओरिजिनली इस शो के सिर्फ सिक्स एपिसोड्स ही अवेलेबल हैं। ये कहानी एक कपल एल्पर और देरिन की है। देरिन एल्पर को बहुत ज्यादा चाहती है मगर एल्पर देरिन से छुटकारा पाना चाहता है और एल्पर को पसंद है सेदा जो उसकी बिजनेस पार्टनर भी है।
एक दिन देरिन किडनैप हो जाती है और जब पुलिस एल्पर के घर आती है तो वहाँ देरिन का खून होता है, जिसको देखकर पुलिस एल्पर और सेदा पर शक करने लगते हैं। और आगे देखिए क्यों एल्पर और सेदा देरिन को मारना चाहते थे और क्यों देरिन का किडनैप हो गया, ये सब जानने के लिए देखिए Tehlikeli Kerim my dangerous wife. जान किरिकलेरी 2018 में टेलीकास्ट हुआ है action mini Turkish drama. Originally इस शो के सिर्फ फोर एपिसोड्स ही हैं टर्किश लैंग्वेज में। ये कहानी लैला और जेनिब की है। एक टाइम पे दोनों बहुत अच्छी दोस्त थीं, पर अब दोनों अलग अलग शहर में रहती हैं, पर दोनों ही पुलिस ऑफिसर्स हैं। दोनों सालों के बाद एक मर्डर केस के सिलसिले में मिलती हैं और ये मर्डर जिहान के घर में हुआ है और जिहान एक अमीर बिजनेसमैन है जिससे लैला और जेनिब पास्ट में हुए एक हादसे की वजह से जिहान से बदला लेना चाहती हैं और उसे सलाखों के पीछे भेजना चाहती हैं। और इस मर्डर केस को सॉल्व करने के लिए इन दोनों का साथ असलान देता है जो एक पुलिस ऑफिसर है। और आगे इन तीनों को पता चलता है कि जिहान एक माफिया का लीडर है जो गैर कानूनी काम करते हैं। और आगे क्या जेनिब और लैला मिलकर जिहान को पकड़ पाएंगे या फिर नहीं, जानने के लिए देखिए the revenge जो उर्दू डबिंग में आपको यूट्यूब पर अवेलेबल मिल जाएगा।
Sevgili Gecimiş ये एक रोमांटिक थ्रिलर turkish drama है और इस शो को उर्दू में Sanam sana aur sadia के नाम से टेलीकास्ट किया जा रहा है। ये शो की कहानी तीन बहनों की है जो बचपन में ही एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और इसके लगभग बहुत सालों के बाद सनम को एक लेटर मिलता है जिसमें उसे उसकी बहनों के बारे में और उसकी माँ के बारे में पता लगता है। और आगे क्या होगा ये जानने के लिए आपको देखना होगा Sanam sana aur sadia।
इस।
आतिश बुजई फायरफ्लाई 2017 में टेलीकास्ट हुआ है romantic comedy Turkish drama. Originally इस शो के 17 एपिसोड्स हैं टर्किश लैंग्वेज में। ये कहानी बरिश और असली की है। असली के पिता के मौत के बाद वो अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए टैक्सी ड्राइवर की जॉब करती है और बरिश एक फेमस लॉयर है। बरिश और असली की मुलाकात एक कार एक्सीडेंट के दौरान होती है। इस एक्सीडेंट में जिजिक ने अपने पैर खो दिए हैं और जिजिक की आंटी है असली, और जिस कार से जिजिक का एक्सीडेंट हुआ है वो बरिश की कार है। पर बरिश को इस बारे में कुछ पता नहीं होता क्योंकि उसने अपनी कार एक दिन के लिए हाकान को दी थी और ये इंसिडेंट सीसीटीवी में भी रिकॉर्ड हो चुका है, जिससे कोई शख्स बरिश को ब्लैकमेल कर रहा है। और आगे देखिए कैसे बरिश और आसले मिलकर इस केस को सॉल्व करते हैं। जानने के लिए देखिए बेहतरीन romantic comedy Turkish drama Ateş Böceği जो यूट्यूब पर अवेलेबल है।
A love story ये एक रोमांटिक turkish drama है। ये कहानी है कोरकुट और जेलन की। दोनों की मुलाकात जर्मनी में होती है, जिसके बाद जेलन इस्तांबुल वापस आ जाती है और कोरकुट भी अपनी माँ और बहन की तलाश में जर्मनी से इस्तांबुल वापस आता है, जहाँ वो दोनों की फिर से मुलाकात होती है और दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं। मगर क्या होगा जब इनके बीच टोलगा आ जाएगा, जो एक फेमस सिंगर भी है और वो जेलन का बचपन का दोस्त भी है। और आगे क्या होगा जानने के लिए देखिए A love story.
Baş Belası trouble maker 2021 में टेलीकास्ट हुआ है romantic thriller Turkish drama. Originally show के सिर्फ 13 एपिसोड्स हैं टर्किश लैंग्वेज में। ये कहानी एपिक और शाहीन की है। एपिक एक साइकोलॉजिस्ट है जो बचपन से ही डिटेक्टिव बनना चाहती थी और वो पुलिस डिपार्टमेंट के लिए काम करना चाहती है, और शाहीन एक पुलिस ऑफिसर है जो हर बार एक मुसीबत खड़ी कर देता है। शाहीन एक मर्डर केस पर काम कर रहा होता है और पुलिस डिपार्टमेंट इस केस को सॉल्व करने के लिए एपिक को एक डिटेक्टिव के तौर पर अपॉइंट करती है, पर शाहीन नहीं चाहता कि एपिक उसके साथ काम करे। पर आगे क्या होगा, क्या ये दोनों मिलकर इस मर्डर केस को सॉल्व कर पाएंगे या फिर नहीं, ये जानने के लिए देखिए ये बेहतरीन romantic thriller Turkish drama Baş Belası YouTube पर अवेलेबल है ट्रबल मेकर के नेम से। तो ये हैं वो 6 बेहतरीन turkish dramas of seckin ozdemir। इनमें से आपने कौन सा turkish drama देखा है उसे comment करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.